Hello friends, welcome to editorialanalysis by Simplified Civil Services. आज 6 July को टोटल तीन आर्टिकल डिस्कस करेंगे। आज के तीनों आर्टिकल indianexpress से लिए गए हैं, बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल आए हैं। फर्स्ट आर्टिकल जो डिस्कस करेंगे वो है व्हेन वाटर राइज। इस आर्टिकल में हम असम फ्लड के बारे में बात करेंगे। यह आपको मेंस में पूछा जा सकता है, एक मेंस का क्वेश्चन भी तैयार करेंगे कि असम में पेरिनियल फ्लड क्यों आ रहे हैं, हर साल फ्लड आने के रीजंस क्या हैं, नेचुरल एंथ्रोपोजेनिक रीजंस की बात करेंगे और पार्लियामेंट्री कमेटी की जो रिकमेंडेशन है इन फ्लड से डील करने के लिए उसे भी डिस्कस करेंगे। ये सारी चीज़ें क्वेश्चन के थ्रू एड्रेस किया जाएगा। नेक्स्ट आर्टिकल जो डिस्कस करेंगे वो है balance of payment. Balance of payment एक स्टैटिक कंसेप्ट है, इसे समझेंगे। इसके अलावा डेटा और ट्रेंड्स की बात करेंगे और मेंस में इसको कैसे यूज़ कर सकते हैं इस कंसेप्ट को वो भी जानेंगे। नेक्स्ट आर्टिकल जो डिस्कस करेंगे वो है why China wants to build a rail network to Singapore via South East Asia. ये आर्टिकल भी इंपॉर्टेंट है इंटरनेशनल रिलेशन के पर्सपेक्टिव से। prelims में इस तरह के प्रोजेक्ट कई बार पूछ लिए जाते हैं और, अ, जो मेंस है उसमें भी आपको चाइना और इंडिया के रिलेशन आते हैं तो उसमें कहीं ना कहीं ये प्रोजेक्ट के बारे में जिक्र करना पड़ता है, तो मेंस के पर्सपेक्टिव से भी इंपॉर्टेंट है। तो दोनों एस्पेक्ट कवर किए जाएँगे। अगर आपको हमारा एनालिसिस पसंद आ रहा है तो प्लीज़ आप लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए एंड सब्सक्राइब करिए। अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप हमारा telegram चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं, उसकी लिंक नीचे दी गई होगी। आप जो है telegram चैनल पर जो लिंक है उस पर क्लिक करिए, डायरेक्टली ज्वाइन कर लेंगे, या फिर Simplified Civil Services सर्च करिएगा, हम आपको मिल जाएँगे। आइए शुरू करते हैं हमारा एनालिसिस। हमारा फर्स्ट आर्टिकल है व्हेन वाटर राइजेस। यह आर्टिकल indianexpress में आया है। G S one, G S three mains के पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। अगर आप पी वाई क्यू उठा के देखें तो जी एस वन में जनरली अर्बन फ्लडिंग से रिलेटेड क्वेश्चन आपको पूछे जाते हैं, जैसे कि चेन्नई में फ्लड क्यों आया, हैदराबाद में क्यों आया, अर्बन फ्लड क्यों बढ़ गए हैं, इस तरह के क्वेश्चंस जी एस वन में दिखेंगे। जी एस थ्री में तो आप जानते ही हैं कि डिजास्टर मैनेजमेंट आपका सिलेबस में है, तो डायरेक्टली आपको फ्लड के ऊपर क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो मेंस के पर्सपेक्टिव से यह आर्टिकल हाईली हाईली बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अभी तक के असम फ्लड के ऊपर क्वेश्चन नहीं आया है। और इस आर्टिकल की जो थीम है वो क्या है, पेरिनियल फ्लड्स इन असम। हर साल आपको देखने को मिलता है कि असम में फ्लड आते हैं। क्यों फ्लड हर साल आता है इसके बारे में बात करेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, यूपीएससी में अभी तक ये टॉपिक पेंडिंग है, हो सकता है आपको 2024 में दिख जाए। एक मेंस का क्वेश्चन तैयार कर लेंगे। कैसा क्वेश्चन पूछा जाएगा आपको, Assam's unique topography, climate and socio-economic condition make it more vulnerable to a disaster like floods. Comment 250 words में 15 नंबर का क्वेश्चन आपको पूछा जा सकता है कि बताइए कि असम में ये जो पेरिनियल फ्लड है हर साल क्यों आते हैं।
इसके रीजंस क्या हैं? उसके रीज़न टोपोग्राफिक रीजंस हो सकते हैं, क्लाइमेटिक रीजंस हो सकते हैं, सोशो इकोनॉमिक कंडीशंस हो सकती है। ये सारी चीज़ें कुल मिलाकर बहुत ज़्यादा डिज़ास्टर कर रही है असम में। तो इसी के रीज़न के बारे में बात करेंगे। तो रीजंस नेचुरल और एंथ्रोपोजेनिक दो भागों में डिवाइड कर लेते हैं। पहले अच्छा फ्लड के बारे में तो बात कर ही लेते हैं, वैसे तो आप जानते होंगे, है ना, बाढ़ बोलते हैं हिंदी में। A flood is an overflow of water that submerge land that is usually dry. Flood generally क्या होता है, जब वाटर का ओवरफ्लो हो जाता है और ज़मीन में पूरा पानी भर जाता है। जनरली कौन सी ज़मीन जो हमेशा ड्राई रहती थी, है ना, जहाँ पर हमेशा पानी है उसे हम फ्लड कंसिडर नहीं करेंगे। वो ज़मीन जो कि हमेशा ड्राई रहती थी वहाँ पर अगर पानी भर जाता है तो उसे ही फ्लड कंसिडर किया जाता है। See, overflow of water is called as flood. Simple language में ऐसे बोल सकते हैं। जनरली तीन टाइप के फ्लड आते हैं, एक होता है फ्लैश फ्लड, दूसरा होता है रिवर फ्लड और तीसरा होता है कोस्टल फ्लड। फ्लैश फ्लड के बारे में आप जानते हैं, अगर एक्सटेंसिव रेनफॉल हो जाए, एक दिन में क्लाउड बर्स्ट हो जाए तो बहुत सारा पानी जो है जमा हो जाता है पूरे एरियाज़ में और वो पानी जो है निकल नहीं पाता है because of multiple reasons like lack of drainage system etcetera. तो इसको हम फ्लैश फ्लड बोलते हैं। अगर एक ही दिन में खूब सारा पानी जमा हो जाए तो वो फ्लैश, फ्लैश फ्लड कहलाएगा एक्सटेंसिव रेनफॉल के कारण। Over the period of time अगर लगातार पानी गिर रहा है तो उसे हम रिवर्स में पानी का स्तर बढ़ते जा रहा है तो उसे हम रिवर फ्लड में कंसिडर करते हैं। कोस्टल फ्लड में जनरली कोस्टल एरियाज़ में होते हैं सुनामी और ट्रॉपिकल साइक्लोन्स के कारण, है ना, स्टॉर्म सर्जेस के कारण भी आपको ये फ्लड देखने को मिलते हैं। तो ये तीन तरह के फ्लड हो जाएंगे, ये सारी चीज़ें आपको क्लियर होगी। अब शुरू कर लेते हैं नेचुरल रीजंस से। फर्स्ट है इंटेंसिफाइड मानसून। आप जानते हैं कि जो साउथ वेस्ट मानसून होता है नॉर्थ ईस्ट में, वो बे ऑफ बंगाल की ब्रांच के थ्रू जाता है। तो पूरा का पूरा बे ऑफ बंगाल से ये मॉइस्चर ले करके नॉर्थ ईस्ट में पहुंचता है और खूब सारी वर्षा करता है। तो नेचुरली यहाँ पर पहले ही बहुत ज़्यादा वर्षा होती थी, लेकिन अभी-अभी क्लाइमेट चेंज के कारण यहाँ पर जो मानसून हो गया है वो और ज़्यादा इंटेंसिफाइड हो गया है। ला नीना में आप जानते हैं कि जो वर्षा होती है वो नॉर्मल रेनफॉल से कहीं ज़्यादा होती है और इसके साथ नेगेटिव अगर इंडियन ओशन डायपोल हो जाए तो पानी बहुत ज़्यादा बरसता है इंडिया में। ओवरऑल जो मानसून हो गए हैं वो इंटेंसिफाइड हो गए हैं, बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम रेनफॉल होती है एक दिन में, दो दिन में, और इसके कारण आपका कौन सा फ्लड होगा, फ्लैश फ्लड होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट है आपका टोपोग्राफी। ठीक, Assam is a home to vast network of 120 rivers originated from Arunachal Pradesh, Meghalaya और चाइना, मेनली फ्रॉम हिमालयाज। तो यहाँ पर अगर देखें तो वैसे ही बहुत सारी रिवर्स हैं और पानी अगर लगातार आएगा तो ये रिवर्स ऑब्वियस है कि इसमें फ्लड आने के चांसेस बढ़ेंगे। तो टोपोग्राफी के कारण आपका कौन सा फ्लड हो रहा है? रिवर फ्लड हो रहा है। अब ग्लोबल वार्मिंग थर्ड रीज़न, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके कारण मेल्टिंग ऑफ ग्लेशियर्स होगा, कहाँ पर? हिमालय में, और जो लेवल है रिवर्स का वो इंक्रीज होगा। It enhances the magnitude of flooding in north east region. Next क्या है आपका? अर्थक्वेक। अर्थक्वेक और लैंडस्लाइड। अर्थक्वेक जनरली आता है, उसके कारण लैंडस्लाइड होती है, उसके कारण जो डेब्रीज होगा, है ना, जो भी लैंडस्लाइड में ज़मीन नीचे जाएगी, पानी में गिरेगी, वो डेब्रीज जो है वाटर में जा कर के वाटर बेड का लेवल इंक्रीज कर देगा, है ना। जब पानी में बहुत ज़्यादा मिट्टी जमा हो जाएगी तो वाटर लेवल राइज हो जाएगा और इसी के कारण आपकी फ्लडिंग हो जाती है। नेक्स्ट फिफ्थ और मोस्ट इंपॉर्टेंट रीज़न है, जो कि बहुत यूनिक रीज़न है असम की टोपोग्राफी और क्लाइमेट के कारण, वो है ब्रह्मपुत्रा रिवर। ब्रह्मपुत्रा रिवर के कारण बहुत ज़्यादा आपको फ्लड देखने को मिलता है। ब्रह्मपुत्रा रिवर हिमालय से शुरू होती है, ठीक, यहाँ से शुरू होते हुए अपना तिब्बत से शुरू होते हुए आपका नॉर्थ ईस्ट रीजन में एंटर करती है। यहाँ पर इसकी जो वेलोसिटी होती है वो बहुत ज़्यादा होती है जहाँ से वो शुरू होती है, क्योंकि हिमालय रीजन है, एकदम स्लोप बहुत ज़्यादा होता है। लेकिन असम में जो एलिवेशन है, एलि, मतलब एलिवेशन असम एरिया में जनरली बहुत कम हो जाता है। तो असम में एलिवेशन कम, स्लोप कम, तो जो भी सेडिमेंटेशन होते हैं ब्रह्मपुत्र जो अपने साथ लेकर आती है, बहुत सारे सेडिमेंटेशन, डेब्रीज, सॉइल, ये सारी चीज़ें लेकर के आती है, वो असम में आकर जमा कर देती है। जितने भी सेडिमेंट्स होंगे वो असम में जमा हो जाएंगे। अब ऐसे में जब रिवर में सेडिमेंटेशन जमा होते जाएंगे तो वही सेम चीज़ जो वाटर लेवल होगा रिवर बेड का वो इंक्रीज होते चले जाएगा और इसलिए ब्रह्मपुत्रा असम में ज़्यादा फ्लडिंग करती है। नेक्स्ट क्या है? River bank erosions. River bank erosion के कारण भी फ्लडिंग हो रही है। कुछ ऐसी रिवर है सेडिमेंटेड रिवर्स जो कि अपने साथ सॉइल लेकर चली जाती हैं और इसके कारण सॉइल इरोजन होता है, रिवर एक्सपांड होती चली जाती है और उसके कारण आपकी फ्लडिंग होती है। होपफुली ये चीज़ें क्लियर है। नाउ एंथ्रोपोजेनिक रीजंस की बात कर लेते हैं। सिंपल रीज़न क्या होगा? Unplanned expansion of urban areas. जो अर्बन एरियाज हैं उसका बहुत तेज़ी से एक्सपांशन हो रहा है और that too in haphazard manner and in unplanned manner. Population बहुत तेज़ी से बढ़ रही है। अब गुवाहाटी की पॉपुलेशन देखें, 1901 में लैक्स पॉपुलेशन थी, अब करोड़्स में पॉपुलेशन हो चुकी है। तो लगातार पॉपुलेशन भी इंक्रीज़ होती जा रही है। अब जब पॉपुलेशन बढ़ेगी तो फ्लड प्लेन एरिया में एंक्रोचमेंट होगा। इसका मतलब वो एरिया जहाँ पर जनरली फ्लड आता है वहाँ पर भी लोग अपने घर बनाने लगेंगे, क्योंकि वो जो एरिया बचा हुआ है वहाँ पर अब पॉपुलेशन को रखने की जगह नहीं है। तो ऐसे में क्या होता है, एंक्रोचमेंट होता है। कहाँ पर? फ्लड प्लेन एरियाज़ में। और उसके कारण जब फ्लड आते हैं तो बहुत ज़्यादा लोगों की जान भी जाती है और प्रॉपर्टी का भी लॉस होता है। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट रीज़न है। दूसरा रीज़न क्या है, lack of drainage system. Drainage system यार प्रॉपर है नहीं इंडिया में। कोई भी सिटीज़ देख लें, दिल्ली देख लो, चेन्नई देख लो, हैदराबाद देख लो, यहाँ पर प्रॉपर ड्रेनेज सिस्टम नहीं है। अब ड्रेनेज सिस्टम ना होने के कारण एकदम से एक्सटेंसिव रेनफॉल हो जाती है तो पूरा पानी जमा हो जाता है, फ्लडिंग हो जाती है। उसके अलावा धीरे धीरे इंक्रोचमेंट हो रहा है वेटलैंड एरियाज़ में, क्योंकि अर्बनाइजेशन हो रहा है, पॉपुलेशन इंक्रीज हो रही है, तो वो एक बहुत बड़ा इशू है जिसके कारण फ्लडिंग के चांसेस और ऑकरेंसेस बढ़ चुके हैं। नेक्स्ट है unregulated release of water from dam. Dam तो बना दिए पर प्रॉपर रेगुलेशन नहीं है, अनरेगुलेटेड वे में जो है वाटर रिलीज़ कर दिया जाता है और एकदम से फ्लडिंग हो जाती है। कुछ एंथ्रोपोजेनिक रीज़न यहाँ पर दिए हुए हैं आर्टिकल में, काफ़ी अच्छे रीजंस हैं, जैसे कि flood control structure date back to 1960s and 70s when the hydrology of Assam River including the mighty Brahmaputra was poorly understood. ठीक, तो जो फ्लड कंट्रोल स्ट्रक्चर्स हैं वो 1960 और 70s में बनाए गए थे। उस समय प्रॉपरली असम की हाइड्रोलॉजी को भी नहीं समझ पाए थे हम, उस समय हमने इसको एम्बार्कमेंट स्ट्रक्चर्स बनाए थे। एम्बार्कमेंट स्ट्रक्चर तो आपको पता होगा, है ना, क्या होता है, मान लीजिए ये आपकी रिवर है तो बाहुबली देखा होगा आपने, बाहुबली का जो सेकंड पार्ट है उसमें है ना वो पिंडारी आ जाते हैं, तो पूरी एक वॉल बनाई रहती है, उस वॉल को उन लोग तोड़ते हैं तो एकदम से पूरा पानी बह जाता है। वो जो वॉल बनाई जाती है वो बेसिकली एम्बार्कमेंट स्ट्रक्चर है। तो ये आपकी नॉर्मली रिवर है और उसके साइड में आपने एक बहुत बड़ी सी वॉल बना दी है ताकि पानी ऊपर पहुँचे लेकिन लोगों तक ना पहुँचे, है ना, सिटीज़ तक पानी ना आए। तो इस तरीके के एम्बार्कमेंट स्ट्रक्चर्स बनाए जाते हैं जिसके थ्रू फ्लड को कंट्रोल किया जाता है। पर ये स्ट्रक्चर नाइनटीन सिक्सटी सेवेंटीज़ में बनाए गए थे, उस समय प्रॉपर आप जो है हाइड्रोलॉजी को भी नहीं समझ रहे थे, तो कहीं सही स्ट्रक्चर बने, कहीं सही स्ट्रक्चर नहीं बने। दूसरा, सरकार लगातार जो है पैसा खर्चा कर रही, लेकिन अभी भी एम्बार्कमेंट स्ट्रक्चर प्रॉपरली बनाए नहीं जा रहे हैं। और ये सारे स्ट्रक्चर जो अभी हैं वो नाइनटीन सिक्सटी सेवेंटी के हैं और अब इनकी यूटिलिटी धीरे धीरे ख़त्म होती जा रही है। कई बार ये स्ट्रक्चर्स जो है टूट जाते हैं और रिसेंटली एक फ्लडिंग हुई थी सिलचर में, वो इसी कारण से हुई थी कि वहाँ पर जो एम्बार्कमेंट स्ट्रक्चर था वो ब्रेक हो गया था और जैसे ही ये स्ट्रक्चर टूटा तो जितना भी पानी सारा का सारा लोगों पे, तो इसके कारण भी फ्लडिंग हो रही है। नेक्स्ट क्या है आपका, Solutions such as tapping into knowledge system of indigenous people to build flood resistant houses, dredging river, arresting erosion or even building more resilient embankment have either remained on paper or haven't been adequately implemented. ठीक, तो जो नॉलेज सिस्टम है इंडिजिनस लोगों का जिसके थ्रू फ्लड रेजिस्टेंस हाउस बनाए जा सकते हैं, ये इन चीज़ों का प्रॉपरली यूज़ नहीं किया जा रहा है।
रिवर को ड्रेजिंग नहीं किया जा रहा है। ड्रेजिंग का मतलब क्या होता है, जो डेब्रीज होता है उसको रिमूव करते हैं ताकि जो डेप्थ है रिवर की उसको बढ़ाया जा सके, है ना। अगर मिट्टी सेडिमेंटेशन पूरा जमा होते जाएगा, जैसे ये रिवर है और आपकी सेडिमेंटेशन यहाँ तक हो गया है तो पानी जो है सिर्फ इतना रहेगा और आसानी से फ्लडिंग हो जाएगी। लेकिन अगर आपने ये सारा पोर्शन जितनी भी मिट्टी थी नीचे की उसको हटा दिया तो आपकी जो रिवर होगी वो गहरी हो जाएगी, ज़्यादा पानी अंदर आ पाएगा, फ्लडिंग के चांसेस कम हो जाएंगे। तो ड्रेजिंग रिवर्स करना भी ज़रूरी है, वो भी सरकार नहीं कर रही है। इसके अलावा जो इरोजन हो रहा है उसको रोकने की कोशिश नहीं की जा रही है, अफॉरेस्टेशन नहीं किया जा रहा है, और इन सारी चीज़ों के कारण भी फ्लडिंग बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है। तो ये आपके क्या हो जाएंगे, रीजंस हो जाएंगे। Now solution की बात कर लेते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना। आप ऐसे ही लिखेंगे, recommendation of parliamentary standing committee, ठीक। इसमें वे फॉरवर्ड लिखेंगे और उसके बाद लिखेंगे कि कुछ रिकमेंडेशन है पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी की, और प्रॉपरली पाँच छः पॉइंट लिखेंगे, बहुत अच्छे मार्क्स मिलेंगे। पहला क्या है, strengthen embankments along with rivers. 1960-70 के हैं, इसको दोबारा से रिपेयर करने की ज़रूरत है, स्ट्रेंथन करने की ज़रूरत है ताकि, अ, एम्बार्कमेंट जो है ब्रेक ना हो और फ्लड ना आए। दूसरा, dredging of rivers, removal of debris, ये बहुत ज़रूरी है जो मैंने अभी डिस्कस कर ही दिया है। थर्ड क्या है, improve alert and forecasting system, state of art technology की बहुत ज़रूरत है। जब तक कि ये नहीं लगेगी लोगों को पता नहीं चलेगा कि फ्लड के चांसेस हैं और जान माल का खतरा बना रहेगा। नेक्स्ट क्या है, address vacancies in Brahmaputra board. Brahmaputra board 1982 में बनाया गया था। इसका मेन पर्पस क्या है, यहाँ पर जो फ्लडिंग है ब्रह्मपुत्र के कारण हो रही है उसको कंट्रोल करना, ठीक है। एक गंगा बोर्ड बनाया गया है जो गंगा के कारण फ्लडिंग हो रही है, एक ब्रह्मपुत्र बोर्ड बनाया गया है। ये सब बहुत पहले बनाए गए थे। आपका डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट, NDMA, ये सब 2005 में आया है, ठीक है। तो उसके पहले के ये बॉडीज़ हैं, इसमें बहुत ज़्यादा वैकेंसीज है, इसको फुलफिल करना है, मैन पावर इसमें भरना ज़रूरी है और इस बॉडी का एक्ट करना ज़रूरी है। नेक्स्ट क्या है, enact flood zoning law to regulate activities in flood plain area, ठीक। तो एक लॉ बनाने की ज़रूरत है, फ्लड जोनिंग लॉ। इसके थ्रू जो फ्लड प्लेन एरिया है उसमें एक्टिविटीज़ को कंट्रोल किया जा सकता है, जैसे कि एंक्रोचमेंट हो रहा है तो उसको रोका जा सकता है जिससे प्रॉपर्टी का लॉस नहीं होगा। Afforestation and systematic urbanisation is a way forward. ये हमारा पूरा आर्टिकल था, पूरा क्वेश्चन और आंसर हो जाएगा। होपफुली ये सारी चीज़ें क्लियर है। इसके आप नोट्स बना के रखेंगे, ये क्वेश्चन आपको किसी भी साल पूछ सकते हैं, इस साल भी आ सकता है, नेक्स्ट ईयर भी आ सकता है, क्योंकि लगातार न्यूज़ में। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल है बैलेंस ऑफ पेमेंट। ये आर्टिकल indianexpress में आया है। G S three economy mains के पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, prelims के पर्सपेक्टिव से यार बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। स्टैटिक टॉपिक है, आपने जब भी इकॉनमी पढ़ा होगा तो उसमें बैलेंस ऑफ पेमेंट एक पूरा चैप्टर होता है, उसे ज़रूर पढ़ा होगा।
लगातार जो है यूपीएससी में prelims में बीओपी के ऊपर कंसेप्चुअल क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, तो वो सारी चीज़ें हम इस आर्टिकल के थ्रू एड्रेस करेंगे। जो कंसेप्चुअल स्टैटिक पार्ट होगा उसे कवर करेंगे। नेक्स्ट ईयर चांसेस हैं यार prelims में आपको पूछा जाए। इसके अलावा हम डेटा के बारे में भी पढ़ेंगे। बीओपी का जो डेटा है, ट्रेंड्स है, वो यहाँ पर दिया हुआ है। ट्रेंड्स बेस्ड क्वेश्चन भी आपको prelims में पूछे जाते हैं। अच्छा, मेंस में कैसे यूज़ होगा? डायरेक्टली आएगा क्या? डायरेक्टली चांसेस कम है आने के, लेकिन अगर आपको ओवरऑल इकॉनमी की हेल्थ से रिलेटेड क्वेश्चन आता है तो वहाँ आपको BOP as a macro economic indicator की तरह यूज़ करना है। बीओपी क्राइसिस ऑफ 1991 याद है क्या कुछ? बिल्कुल, जो एलपीजी रिफॉर्म्स हुए थे वो क्यों करना पड़ा था? बैलेंस ऑफ पेमेंट क्राइसिस के कारण। तो इकॉनमी की हेल्थ ओवरऑल हम किसके थ्रू जज कर सकते हैं? बैलेंस ऑफ पेमेंट का जो डेटा है उसके थ्रू जज कर सकते हैं और इसे आप मेंस में यूज़ कर सकते हैं। तो इसमें हम कंसेप्चुअल पार्ट्स, prelims वाला और मेंस वाला दोनों कवर करेंगे। शुरू करते हैं। सबसे पहले कंटेक्स्ट समझ लेते हैं। Last week, data from the Reserve Bank of India showed that India current account registered a surplus during the fourth quarter of the 23-24 financial year. This was the first time in 11 quarters that India had witnessed a surplus. ठीक, तो जो रिसेंटली आरबीआई का डेटा आया है उसमें ये पता चला है कि 2023-24 का जो फाइनेंशियल ईयर है उसका क्वार्टर फोर, फोर्थ क्वार्टर में करंट अकाउंट में सरप्लस देखने को मिला है। पिछले 11 क्वार्टर में पहली बार जो है ऐसा हुआ है कि करंट अकाउंट में सरप्लस आया है और इसलिए यह आर्टिकल भी आया है। Movement in the current accounts are closely monitored as they are not only impact the exchange rate of the rupee and Indian sovereign ratings but also because they point to the overall health of economy. ठीक, तो जो करंट अकाउंट है उसको जनरली उसमें जो मूवमेंट हो रहा है उसे क्लोजली मॉनिटर किया जाता है। उसका मेन रीज़न है कि जो करंट अकाउंट है वो directly exchange rate of rupee को क्या करता है, इम्पैक्ट करता है, इंडिया की सॉवरेन रेटिंग्स को इम्पैक्ट करता है और ओवरऑल जो हेल्थ है इकॉनमी की वो भी बताता है। अब बात कर लेते हैं बैलेंस ऑफ पेमेंट के बारे में। बीओपी होता क्या है? ठीक, balance of payment is essentially a ledger of the country transaction with the rest of the world. ठीक, अकाउंटिंग टर्म्स में हम बात करें तो एक किताब है जिसमें हमने क्या किया है, लिखा है कि कितना सारी कंट्री के साथ हमारा ट्रेड हो रहा है, कितना हम एक्सपोर्ट कर रहे हैं कितने रुपए का और कितना हम इंपोर्ट कर रहे हैं। तो basically as Indians trade and transact with the rest of the money flows in and out of the country. The BOP shows how much money went out of the country and how much money came in. ठीक, तो यहाँ पर दो कॉलम बना देंगे, कितनी मनी आई है और कितनी मनी गई है। तो जो वर्ल्ड से हमारे ट्रांजेक्शन्स होते हैं उसको जो हम नोट डाउन करते हैं उसको एक लेजर में लिखा जाता है और इसे ही हम बैलेंस ऑफ पेमेंट बोलते हैं।
अगर मनी ज़्यादा आई है इंडिया में तो आपका जो बीओपी होगा वो पॉजिटिव होगा और उसे हम बीओपी सरप्लस कहेंगे। अगर इंडिया से मनी ज़्यादा गई है तो वो उसे हम नेगेटिव कहेंगे और बीओपी आपका डेफिसिट होगा। ठीक, अगर आप एक्सपोर्ट ज़्यादा करते हैं इन वैल्यू टर्म्स तो आपका सरप्लस होगा। Export greater than import by value की बात कर रहा हूँ मैं, तो आपका सरप्लस होगा। और अगर इंपोर्ट ज़्यादा करते हैं एक्सपोर्ट से तो आपका डेफिसिट होगा। एक चीज़ इंपॉर्टेंट है, बीओपी सरप्लस रहे या डेफिसिट, इससे आप ये अनुमान नहीं लगा सकते कि ओवरऑल इकॉनमी की हेल्थ क्या है। ये ऐसा ज़रूरी नहीं है कि बीओपी नेगेटिव या फिर डेफिसिट ख़राब ही होता है, बीओपी सरप्लस अच्छा ही होता है। ठीक, ये बात आगे भी हम बात करेंगे। BOP matter because it capture the relative demand of rupee vis-a-vis demand for foreign currency. ठीक, तो बेसिकली बीओपी क्यों इतना ज़्यादा रेलेवेंट है, क्योंकि ये एक्सचेंज रेट एस्टिमेट करने में हेल्प करता है। रुपी की डिमांड कितनी है ओवरऑल वर्ल्ड में against other currencies. Let's say दो कंट्रीज़ हैं, इंडिया एंड यूनाइटेड स्टेट। ठीक, ये सिर्फ दो ही कंट्री है पूरी दुनिया में। तो इंडिया कुछ ना कुछ एक्सपोर्ट करेगा और कुछ ना कुछ इंपोर्ट करेगा। जब इंडिया एक्सपोर्ट कर रहा है इसका मतलब यूनाइटेड स्टेट इंपोर्ट कर रहा है, और इंडिया इंपोर्ट कर रहा है इसका मतलब यूनाइटेड स्टेट एक्सपोर्ट कर रहा है। जब हम यूनाइटेड स्टेट से कुछ भी इंपोर्ट करेंगे इसका मतलब हम डॉलर की डिमांड बढ़ा रहे हैं, हमें डॉलर्स में पेमेंट करना होगा और एज अ वैल्यू जो डॉलर की वैल्यू है वो इंक्रीज़ हो जाएगी क्योंकि उसकी डिमांड बढ़ रही है। इंडिया के लोग ज़्यादा से ज़्यादा डॉलर वाली प्रोडक्ट्स को ख़रीद रहे हैं, यूनाइटेड स्टेट्स के प्रोडक्ट को ख़रीद रहे हैं, तो ओवरऑल डॉलर की डिमांड रेज हो जाएगी। अब इंडिया कुछ एक्सपोर्ट भी करेगा तो यूनाइटेड स्टेट्स रुपए में ट्रांजैक्शन करेगा तो कितना रुपए में ट्रांजैक्शन कर रहा है उससे रुपी की डिमांड बढ़ेगी। तो ओवरऑल हमारे एक्सपोर्ट और इंपोर्ट से जो रिलेटिव वैल्यू है रुपी की वो निकल के आएगी। बीओपी के बारे में और डिटेल में बात करते हैं, बीओपी के कॉन्स्टिट्यूएंट्स के बारे में बात कर लेते हैं। ठीक, बीओपी को दो अलग-अलग अकाउंट में डिवाइड किया गया है। एक होता है कैपिटल अकाउंट, दूसरा होता है करंट अकाउंट। करंट अकाउंट में जैसा नाम सजेस्ट किया जा रहा है, जो करंट ट्रांजैक्शंस होते हैं, जो करंट नेचर के ट्रांजैक्शंस होते हैं, उसे इंक्लूड किया जाता है। करंट अकाउंट को दो भागों में डिवाइड किया है, इसके दो सब डिविजन्स किए हैं। एक होता है ट्रेड ऑफ गुड्स और दूसरा होता है इनविजिबल। इनविजिबल के अंदर दो भाग होते हैं, trade of services and remittances. ठीक, अब ट्रेड ऑफ गुड के बारे में बात कर लेते हैं, मर्चेंडाइज ट्रेड के बारे में बात करते हैं। ठीक, ट्रेड ऑफ गुड्स जैसा कि नाम सजेस्ट कर रहा है, इसमें इसमें हम क्या रिकॉर्ड करते हैं, कितना एक्सपोर्ट और कितना इंपोर्ट हमने फिजिकल गुड्स में किया है। फिजिकल गुड मतलब क्या होते हैं, जो कि टेंजिबल नेचर के होते हैं, जिसे हम छू सकते हैं। कितना एक्सपोर्ट हमने मसालों का किया, कितना एक्सपोर्ट हमने जो है चावल का किया, ये सारे क्या हैं, गुड्स हैं। जनरली जो प्राइमरी एक्टिविटीज़ वाले गुड्स होते हैं और सेकेंडरी मैन्युफैक्चरिंग वाले गुड्स होते हैं, जो हम एक्सपोर्ट और इंपोर्ट करते हैं उसे मर्चेंडाइज ट्रेड में इंक्लूड किया जाता है। अगर आपका एक्सपोर्ट ज़्यादा होगा इंपोर्ट से तो ट्रेड बैलेंस, जो बैलेंस ऑफ ट्रेड होगा वो पॉजिटिव होगा। अगर एक्सपोर्ट कम है इंपोर्ट ज़्यादा है तो बैलेंस ऑफ ट्रेड नेगेटिव होता है। चीज़ें क्लियर है क्या? ये बैलेंस ऑफ ट्रेड कहाँ से आता है? आपका ट्रेड ऑफ गुड्स से आता है। तो ये पहला कंसेप्ट था। दूसरा क्या है आपका? इनविजिबल्स है। इनविजिबल्स में क्या-क्या चीज़ें आती हैं वो देख लेते हैं। It refers to trade in services and other transactions that are typically not visible in the same way as the trade in cars or chairs or phone is. तो जो हम मर्चेंडाइज में हर चीज़ हमें दिखती थी, यहाँ पर इनटेंजिबल आइटम्स का एक्सपोर्ट एंड इंपोर्ट होता है जो हमें दिखाई नहीं देते हैं, इसलिए इसे इनविजिबल्स कहा जा रहा है, इनविजिबल ट्रेड में इंक्लूड किया जा रहा है। Invisible transaction include services like banking, insurance, IT, tourism, transport etcetera. और इसके अलावा इसमें रेमिटेंस इंक्लूड किए जाते हैं, that is India working in foreign country sending back money to the families back home. इसके अलावा एक और चीज़ इसमें इंक्लूड की जाती है, ये इंपॉर्टेंट है थर्ड वाला, income such as the income earn from the investment. अगर हमने बाहर जो है कहीं पर इन्वेस्ट कर रखा है तो उससे जो पैसा अर्न कर रहे हैं वो भी इनविजिबल अकाउंट में आता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये वाला पॉइंट जनरली हम गलत कर देते हैं। आपको पूछा जा सकता है incomes which earn from the investment, uh, come under which account, तो वो आपका करंट अकाउंट होगा। ठीक है, अभी समझ में आएगा क्यों मैं बोल रहा हूँ, क्योंकि जब आप कैपिटल अकाउंट पढ़ेंगे तो वहाँ आपको समझ में आएगा कि वहाँ पर जो उसका डिवीजन किया है, है ना, और उसकी जो डेफिनेशन है उसके हिसाब से कई बार आपको ऐसा फील हो सकता है कि जो इनकम है जो कि आपने इन्वेस्टमेंट से अर्न की है वो आपकी कैप-, करंट अकाउंट में ना हो करके कैपिटल अकाउंट में हो। ठीक, तो अभी अपन अब कैपिटल अकाउंट पढ़ते हैं, ये आपको ध्यान रखना है यार, इसको अच्छे से लिख लो, यहाँ पर फंस जाते हैं लोग। नेक्स्ट है आपका capital account. Capital account captures transactions that are less about the current consumption and more about the investment such as FDI and FII. तो कब कैपिटल अकाउंट में क्या-क्या चीज़ें होती हैं जो कि इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड होती है। अब आपको जब ये वाला पॉइंट दे दिया जाएगा कि जो इनकम हम इन्वेस्टमेंट से अर्न कर रहे हैं तो आप कंफ्यूज हो सकते हैं कि यार ये कैपिटल में होगा या करंट में होगा, इसलिए मैंने आपको कहा था कि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। Lastly, the BOP table always balances through the change in foreign exchange reserve column. When there is a BOP surplus, net of current and capital account implying billion of dollars coming into the country, the RBI suck up these dollars and add it to foreign exchange reserve. क्या होता है?
जनरली जो बीओपी होता है उसे बैलेंस कर दिया जाता है फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व कॉलम से। इसका मतलब लेट से कि आपका बीओपी सरप्लस हो रहा है। सरप्लस होने का मतलब बिलियन ऑफ डॉलर्स इंडिया में आ रहे होंगे। अब जब बिलियन ऑफ डॉलर्स इंडिया में आएँगे तो डॉलर की बेसिकली यहाँ पर क्या हो रहा है, डिमांड कम हो रही है और रुपी की, है ना, डॉलर की सप्लाई ज़्यादा है, सप्लाई ज़्यादा है तो डिमांड कम है और रुपी की डिमांड बढ़ रही है। तो क्या होगा, रुपी की डिमांड हाई हो, डॉलर की डिमांड कम हो रही है तो एप्रिसिएशन ऑफ रुपी हो जाएगा। अब एप्रिसिएशन ऑफ रुपी को रोकने के लिए क्या करता है आरबीआई कि जितना भी आपके डॉलर्स आए हैं मार्केट पे उसको सकअप कर लेता है और फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व में उसको डाल देता है, ताकि जो डॉलर की सप्लाई बढ़ी है वो वापस कम हो जाए और रुपी की सप्लाई वापस इंक्रीज़ हो जाए। तो डॉलर की सप्लाई कम हो गई, रुपी की इंक्रीज़ हो गई, तो जो आपका एक्सचेंज रेट है वो नॉर्मली उतना ही रहता है। और उसी अगर एक्सचेंज रेट उतना ही है, एप्रिसिएशन नहीं हो रहा है, तो इंडिया की जो एक्सपोर्ट है उसकी कॉम्पिटिटिवनेस भी इंक्रीज़ या फिर बढ़ी हुई रहती है। चीज़ें क्लियर है क्या? अब जो डेटा है उसको हम कैसे पढ़ सकते हैं, ठीक। डेफिसिट का मतलब बुरा नहीं होता, सरप्लस का मतलब अच्छा नहीं होता है, इस चीज़ को मैंने आपको पहले ही बता दिया है, ठीक है। जैसे कि फोर्थ क्वार्टर का डेटा है यहाँ पर, ट्रेड ऑफ गुड्स की अगर बात करें तो माइनस फिफ्टी वन है, trade of services fifty seven है, इसलिए आपका जो करंट अकाउंट है उसमें सरप्लस आया है फोर्थ क्वार्टर में। एक चीज़ आपको याद रखना है, इंडिया में जो ट्रेड ऑफ गुड्स है, मर्चेंडाइज ट्रेड होता है, वो हमेशा हमेशा नेगेटिव में होता है, और जो इनविजिबल ट्रेड है, सर्विसेज है, स्पेशली आईटी एक्सपोर्ट, वो बहुत ज़्यादा होता है। इसके कारण सर्विसेज में आपका जो एक्सपोर्ट होता है या फिर ट्रेड ऑफ सर्विसेज होता है वो हमेशा पॉजिटिव होता है। तो एक हमेशा नेगेटिव रहता है अगर आप पिछले 20 साल के ट्रेंड देखें, और एक हमेशा पॉजिटिव। ये जनरली जो ट्रेड ऑफ गुड्स होता है आपका ज़्यादा नेगेटिव होता है और ट्रेड ऑफ सर्विसेज रिलेटिवली कम पॉजिटिव होता है, इसलिए ओवरऑल आपका जो करंट अकाउंट होता है वो किस में होता है, डेफिसिट में होता है। ये नंबर जो आपका सर्विसेज है, है ना, ये इंक्रीज़ हो गया है और ट्रेड ऑफ गुड्स कम हुआ इस क्वार्टर में, इसलिए आपका जो कैपिटल अकाउंट है उसमें सरप्लस देखने को मिला है। चीज़ें क्लियर है क्या? ठीक है। अब उसके बाद हम दो, 2021 की बात कर लेते हैं। ये कोविड ईयर था, इसमें भी ट्रेड ऑफ गुड्स कम था, ट्रेड ऑफ सर्विसेज ज़्यादा था, इसलिए जो है क्या हुआ था, आपका सरप्लस आया था। लेकिन कोविड ईयर में लॉकडाउन था, इसलिए हमने इंपोर्ट बंद कर दिए थे और एक्सपोर्ट सर्विसेज के तो घर से काम कर रहे थे सब आईटी वाले, तो वो तो कंटिन्यू थे, इसलिए आपका यहाँ पर इनविजिबल ज़्यादा है और जो आपके गुड्स हैं इंपोर्ट और एक्सपोर्ट वो कम है। चीज़ें क्लियर है क्या? ये हम, ये वाला जो सरप्लस है ये हमारे लिए अच्छा नहीं है, ये वाला सरप्लस हमारे लिए अच्छा है। चीज़ें क्लियर है क्या?
जब आपका डेफिसिट होता है तो वो कई बार ये भी बताता है कि इंडिया में स्ट्रॉन्ग डिमांड है। ऐसा क्यों? क्योंकि अगर आप ज़्यादा जो है इंपोर्ट कर रहे हैं, इसका मतलब ज़्यादा कंज्यूम कर रहे हैं, और ज़्यादा कंज्यूम कर रहे हैं तो इसके बाद आपके पास पैसा ज़्यादा है तभी तो कंज्यूम कर रहे हैं। ओवरऑल इकॉनमी में डिमांड ज़्यादा भी बताता है अगर आपका बीओपी नेगेटिव है तो। तो बीओपी नेगेटिव का मतलब ये बिल्कुल भी नहीं होता है कि ये एक ख़राब चीज़ है। इंडिया का बीओपी नेगेटिव क्यों होता है, या फिर आपके जो, अ, मर्चेंडाइज ट्रेड है वो नेगेटिव क्यों होता है? क्योंकि इंडिया एक डेवलपिंग कंट्री है और इंडिया को जो कैपिटल गुड्स है उसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है, और कैपिटल गुड्स की कॉस्ट बहुत हाई होती है, मशीनरी की कॉस्ट बहुत हाई होती है, जिसके कारण इंडिया का जो इम्पोर्ट होता है उसकी वैल्यू बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है और एक्सपोर्ट की इतनी वैल्यू नहीं है, क्योंकि हम लोग जनरली एग्रीकल्चर गुड्स और पेट्रोलियम गुड्स जो है एक्सपोर्ट करते हैं। एग्रीकल्चर गुड्स की उतनी ज़्यादा वैल्यू नहीं होती है, इसलिए आपका जो इम्पोर्ट होता है मर्चेंडाइज, अ, गुड्स की बात कर रहा हूँ, वो हमेशा ज़्यादा होता है एक्सपोर्ट से। चीज़ें क्लियर है क्या? तो ये बेसिकली हमारा डेटा हो जाएगा। एक और चीज़ इसमें बतानी थी आपको, वो क्या है, एक तो हमने एक्सचेंज रेट ऑफ रूपी की बात कर ली थी। इंडिया की जो सॉवरेन रेटिंग है वो भी इम्पैक्ट होती है। अगर बीओपी बहुत ज़्यादा डेफिसिट है और आपके पास फॉरेन रिजर्व नहीं है इसको कवर करने के लिए, बीओपी डेफिसिट का मतलब क्या हो सकता है? एक तो आपने बहुत ज़्यादा इंपोर्ट करके रखा है, है ना, और एक्सपोर्ट आपका कम है, इसका मतलब आपने जो एक्स्ट्रा इंपोर्ट किया है ये जो बिल होंगे ये आपको चुकाने पड़ेंगे। और कैपिटल अकाउंट में भी लेट से आपने बहुत ज़्यादा लोन लेके रखा है, इस लोन को भी चुकाना पड़ेगा, लेकिन आपको ये चुकाने के लिए फॉरेन रिजर्व्स है ही नहीं, तो फिर ऐसे में क्या होगा, आप जो कंट्री होगी वो इंसॉल्वेंट हो जाएगी, एक तरीके से जो कंट्री होगी वो डिफ़ॉल्ट कर जाएगी। इसी को बैलेंस ऑफ पेमेंट क्राइसिस बोलते हैं। और जो सॉवरेन रेटिंग्स होती हैं, जो भी आपकी रेटिंग एजेंसी होती है, वो यही देखती है कि बीओपी कितना ज़्यादा नेगेटिव और फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व कितने हैं। अगर फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व बहुत ज़्यादा है तो बीओपी नेगेटिव होने से ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन अगर मान लो बीओपी थोड़ा ही नेगेटिव और फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व बिल्कुल नहीं है तो आपकी रेटिंग धीरे धीरे गिर जाएगी। बेसिकली जो आपकी क्रेडिट रेटिंग एजेंसी होती है वो यही बता सक बताती है कि इस कंट्री की कितनी एबिलिटी है कि ये जो लोन लिया है ये वापस चुका सके। चीज़ें क्लियर है? तो ये बेसिकली हमारा पूरा बीओपी कंसेप्ट हो जाएगा। होपफुली ये चीज़ें आपको क्लियर हो गई होगी, सारा कंसेप्ट समझ में आ गया होगा। जो डाउट है उसे आप पूछ सकते हैं। हमारा नेक्स्ट और आज का लास्ट आर्टिकल है why China wants to build a rail network to Singapore via South East Asia. Article Indian Express में आया है। G S two I R mains के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है, prelims के पर्सपेक्टिव से यार बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। prelims में इस तरह के प्रोजेक्ट के नाम पूछ लिए जाते हैं, पूछ लिया जाता है कौन कौन सी कंट्री को ये कनेक्ट कर रहे हैं या कौन सी कंट्री के प्रोजेक्ट्स हैं। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट आर्टिकल है प्री के पर्सपेक्टिव से, और मेंस के पर्सपेक्टिव से भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ASEAN countries, South East Asian countries plus China दोनों के बीच के रिलेशन के बारे में भी हम बात करेंगे। ठीक, तो जो चाइना का इन्फ्लुएंस है आसियान कंट्री पे वो इंक्रीज होता दिख रहा है थ्रू बी आर आई प्रोजेक्ट और दिस रेल प्रोजेक्ट. तो ये रेल प्रोजेक्ट के बारे में चर्चा की जाएगी। रिसेंटली चाइना के एक मिनिस्टर्स जो है कहाँ पर प्रेजेंट थे? Malaysia East Coast Rail Link के जो टर्मिनल स्टेशन था उसकी इनॉग्रेशन सेरेमनी पे। तो ये East Rail, East Coast Rail Link क्या है, इसके बारे में बात करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। The nearly 10 billion project is sometime links to China-led Pan-Asian Railway Network that would connect the southern Chinese city and transportation hub of Kunming to Singapore through lines across multiple Southeast Asian country. तो आपका जो ईस्ट कोस्ट रेल लिंक है ये बेसिकली एक पैन एशियन प्रोजेक्ट है जो कि कौन लीड कर रहा है, चाइना लीड कर रहा है under B R I project, Belt and Road Initiative. ये प्रोजेक्ट चाइना के द्वारा चलाया जा रहा है। इसमें साउथ ईस्ट एशियन कंट्री और चाइना के बीच में जो कनेक्टिविटी है, रेल कनेक्टिविटी है, उसको बढ़ाने की कोशिश की जा रही है। जो कनमिंग सिटी है ये आपका चाइना की एक सिटी है कनमिंग, और ये सिंगापुर है। तो सिंगापुर और कनमिंग के बीच में जो है आपकी रेल कनेक्टिविटी इंक्रीज की जा रही है चाइना के इन प्रोजेक्ट्स के through. The 665 kilometer long ECRL will connect Kota Bharu in the east with Port Klang located on the strategic important Strait of Malacca on Malaysia west coast. जो मलेशिया में अभी रिसेंटली प्रोजेक्ट इनॉग्रेट किया गया है वो बेसिकली किस किस को कनेक्ट कर रहा है, ये मलेशिया कंट्री के अंदर की बात कर रहा हूँ मैं। ये कोटा भारू से आपकी कनेक्टिविटी पोर्ट क्लांग तक होगी। पोर्ट क्लांग की लोकेशन क्या है, मलक्का स्ट्रेट की। तो यहाँ पर कहीं ना कहीं चाइनी, चाइना की जो प्रेजेंस है वो बढ़ती हुई नज़र आ रही है। ठीक, तो जो कनेक्टिविटी इम्प्रूव होगी उससे बेसिकली होगा क्या, ट्रेड बहुत ज़्यादा इम्प्रूव हो जाएगा चाइना और आसियान कंट्रीज़ के बीच में, और दोनों की जो इंटरडिपेंडेंस है वो इंक्रीज़ हो जाएगी। चाइना फ्लडिंग भी कर सकता है अपने गुड्स की। चीज़ें क्लियर है। More recently, the Pan-Asian Rail Network was conceptualized in the form of three links. Western line from Kunming via Myanmar and Thailand. एक आपकी कनमिंग से म्यांमार और थाईलैंड होते हुए जो है एक वेस्टर्न लाइन बनेगी, एक सेंट्रल लाइन होगी जो कि लाओस और थाईलैंड को कनेक्ट करेगी, और एक ईस्टर्न लाइन है जो वियतनाम, कंबोडिया और थाईलैंड को कनेक्ट करेगी। तो ये आपका पैन एशियन रेलवे नेटवर्क होगा। ये सारी चीज़ें आपको क्लियर होना चाहिए। Another line will connect Thailand capital Bangkok with Malaysia and Singapore which sits at the mouth of Malacca Strait. ठीक है, तो इस, इस जगह से है ना मलक्का स्ट्रेट तक के अगर मान लीजिए आपने क्या करा, चाइना के ट्रेड आते हैं, चाइना का कहाँ से आता है, पर्शियन गल्फ से, इधर इंडिया ओशियन से होते हुए यहाँ पर मलक्का स्ट्रेट तक पहुँचा। अब उसके आगे साउथ ईस्टर्न सी से जाने की ज़रूरत नहीं, यहीं रेलवे से भी क्या कर सकते हैं, जा सकते हैं। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाएगा रेल लाइन। इससे एक तरीके से जितना भी ट्रेड हो रहा है चाइना का South Eastern Sea, South China Sea में उसे जाने की ज़रूरत नहीं है, वो स्ट्रेट ऑफ मलक्का से ही सारा का सारा अनलोडिंग करके रेलवे के थ्रू चाइना भेजा जा सकता है। तो बेसिकली अल्टरनेटिव रूट तैयार करने की कोशिश की जा रही है, किसके द्वारा? चाइना के द्वारा, कि कहीं यहाँ पर अगर कुछ गड़बड़ हो जाए साउथ चाइना सी में तो फिर या फिर यहाँ पर कोई अटैक कर दे, है ना, और सारा का सारा जो भी शिप्स है उनको कब्जा कर लें, तो उसे इस साउथ चाइना सी में ही अगर कोई कब्जा करता है, यूनाइटेड स्टेट्स की भी यहाँ पर प्रेजेंस है, तो यहाँ पर ही वो क्या करेंगे, स्ट्रेट ऑफ मलक्का में अपने जितना भी बची हुई शिप्स होंगी उसको अनलोड करके ट्रेन के थ्रू सारा का सारा ट्रेड एंड सर्विसेज कंटिन्यू कर सकते हैं, क्योंकि मेनली यहाँ से पर्शियन गल्फ से जो ऑयल है वो आता है और बिना ऑयल के कुछ भी नहीं हो सकता, अभी के समय में तो एटलीस्ट कुछ भी नहीं हो सकता। तो इसके स्ट्रेटेजिक रीज़न है। दूसरा, जो गुड्स एंड सर्विसेज है उसकी ट्रेडिंग बढ़ जाएगी और इंटरडिपेंडेंस भी बढ़ जाएगी। बेसिकली जो साउथ चाइना सी की नाइन डैश लाइन है, नाइन डैश लाइन के बारे में जानते होंगे, ये डिस्प्यूटेड लाइन है, इसे चाइना क्लेम कर रहा है और जितने भी साउथ चाइना सी में आइलैंड हैं इसके अंदर उस पर क्लेम कर रहा है। नाइन डैश लाइन इस तरह की नाइन लाइन है और यहाँ पर बहुत सारे आइलैंड है, इसे चाइना बोल रहा है कि ये हमारा है, लेकिन बहुत सारी कंट्रीज़ है, फिलीपींस, वियतनाम, वो भी क्लेम कर रहे हैं। तो इनके बीच में बाउंड्री डिस्प्यूट है, है ना, मरीन बाउंड्री डिस्प्यूट। और इस डिस्प्यूट को कम करने के लिए बेसिकली जो इकोनॉमिक माइट है अपनी उसका यूज़ कर रहा है, चेकबुक डिप्लोमेसी का यूज़ कर रहा है चाइना, और रेल प्रोजेक्ट, कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट बढ़ा रहा है। जैसे इंटरडिपेंडेंस बढ़ जाएगी तो फिर बहुत ज़्यादा ये आसियान कंट्री चाइना पे रिलाई करेगी, उसके बाद चाइना के अगेंस्ट जाना इतना आसान नहीं होगा। तो ये बेसिकली रीज़न है कि ये कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट चलाया जा रहा है। अच्छा, इंडिया के लिए कुछ चिंता की बात बिल्कुल है यार, है ना। आसियान इंडिया का नेचुरल पार्टनर है, साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज़ है, लेकिन उतना ज़्यादा ट्रेड नहीं हो पा रहा है, कनेक्टिविटी इतनी ज़्यादा नहीं है, और चाइना जो है अपनी कनेक्टिविटी बढ़ाते जा रहा है, तो चाइना का इन्फ्लुएंस इन पे बढ़ता जा रहा है। तो रिलेटिवली चिंता करने की बात थोड़ी ज़रूर है, ज़्यादा नहीं है, क्योंकि जो आसियान कंट्री है वो बहुत अच्छे से चाइना के असर्टिव नेचर को भी जानता है। तो इंडिया जो है कहीं ना कहीं आसियान कंट्री को सपोर्ट भी कर रहा है, लेकिन ओवरऑल अगर इतना इन्फ्लुएंस इन पे बढ़ जाता है आसियान कंट्री पे चाइना का, तो कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत चिंता तो इंडिया को करनी पड़ेगी। ये बेसिकली हमारा आर्टिकल था। होपफुली आर्टिकल आपको क्लियर हो गया होगा। That's it for today. Thank you and enjoy your day.